हेलो स्टूरेंट साइम शेकर सार एंड तोड़े विया गोई तो लेर्ण अप्रिशिएशन ऑफ पोयम आप नाय स्टेंडर तान सेंग अगर अब तक आपने हमारे तने को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलिये स्टार्ट करते हैं आज का वीडिओ बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले बचों मैं आपको बता दूए इसका पोयम बना दिया है ठेके यह आपको आइकार उपर में और आपके हमारे डिसक्सिंग बॉक्स में जो है इसनी मिल जाएगा अब वहांसे जाके हमारे की वीडियो को देख सकते हैं ओके सो नाव लेट्स बेगिन विद द एप्रिशेशन ऑफ पोयम तान से तो देखिए सबसे पहले जो हम पॉइंट के बारे में डिस्क्रिस कर लेते हैं उसके बाद मैं आपको बताऊंगे कि इसका पैरेगरा फॉर्मेट जो है वह कैसे लिखना है ठीक है सबसे फ़र्ला पॉइंट क्या है इसका टाइटल वट जेकंड पॉइंट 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 आइडिया फॉर्थ पॉइंट क्या है राइम स्कीम और फिकल्स पीच, एप्ट पॉइंट, इससे पीचरिज इंप्लाइड वीनिंग और आपका दिया हुआ है से पॉंट में आपको टाइटल मतलब पोयम का आपको नाम लिखना है एंसे के इस पोयम में उस्पेम में यूज हुए है क्या वो आपको लिखना है and figure of speech, कौन-कौन से figure of speech इसमें use हुए हैं और कितने use हुए हैं and कौन सा phrase या line बताता है कौन सा figure of speech वो भी मैं आपको बताऊंगा ठीक है, और उसके बताऊंगा कि special features जो है, इसमें और जो है इस poem में क्या अलग जो है, अलग से special जो है वो बताया हुआ है and after that, favorite line जो है मैं अपनी बताऊंगा आपको इसी वीडियो में और आप से ही, मैं request करऊंगा कि आप भी अपना favorite line जो है मुझे बताईए, लेकिन इसके लिए आपको मेरा video देखना पड़ेगा Tan Sin का poem and उसके बाद आप बता सकते हैं और वहाँ पर भी आप मुझे बता सकते हैं और यहाँ भी आपको मुझे बताना पड़ेगा कि आपकी favorite line कौनसी है ठीक है? and उसके बाद हम देखेंगे why I like and don't like the poem so हमेशा I like the poem because ये बहुत अच्छा है poem ठीक है? इतने भी मैंने poem बना है वह सब poem अच्छा है तो मैं भी आपको सर्जिश्ट करूँगा आप exam में भी लिखोगे तो I like the poem ऐसा ही लिखना and don't like the poem मत लिखना ठीक है? so now let's start with the paragraph format of the appreciation okay so here देखिए Tansin poet का हमने का लिखा poem का यहाँ पे poem का नाम लिख दिया अब यहाँ पे दो पॉइंट कावर होगया आगे की थर्ड पॉइंट की तरफ central idea ठीक है? मैंने बता दिया आपको poem का नाम और आपके poet का नाम ठीक है? अब देखिए his meeting with the Tansin's teacher and what he felt during this meeting and the final lines lead to the climax of the story ठीक है? अब यह अगर आपको जानना है इस poem के और में कि जो final line जो है इसकी last line जो है वो बताती है climax of the story story के पूरे के पूरे poem के बारे में इसके लिए आपको मेरा poem देखना पड़ेगा ठीक है? आगे हम बढ़ते हैं the poem is in a couplets ठीक है? मतलब दो दो lines के जो है आपको जो है stanzas मिलेंगे एन उसके बाद दिया हुआ है so the rhyme scheme is a a ठीक है? because rhyming word जो है वो एक पूर्ड first stanza और second stanza से क्या हो रहा है? pairing में राइमिंग वड़ आपको मिलेगा इस poem का and उसके बाद दिया हुआ है a figure of speech अब इसमें कितने figure of speech जो है वो यूज हुए वो हम देखेंगे तो इसमें यूज हुआ है alliteration फिर उसके बाद simile and inversion ठीक है? अब इन तीनों में से आपको कोई भी एक जो है exam में बताना पड़ेगा ठीक है आपको बताना पड़ेगा कि alliteration, repetition, simile and inversion अब इतने जितने भी figure of speech इस poem में है इसमें जब किसी एक poem जो एक figure of speech का example आपको बताना पड़ेगा कि कौन से line जो है इन चारों में से कोई एक figure of speech को दर्शाती है ठीक है तो मैंने बता है इसमें alliteration अब alliteration के लिए मैंने एक line दिया हुआ tell me tansen what the theme this is that holds ठीक है यहाँ पर जो है repetition of the sound of the letter T होता है ठीक है tell me tansen T T ठीक है यहाँ पर repeat हुआ है ओके और other figure of speech का है आपका वो है आपका जो है आपका simile और inversion ठीक है अब हम बढ़ते हैं आगे the poet wishes to convey that अब यहाँ बढ़ रहे हैं किस की तरफ हम बढ़ रहे हैं यहाँ पे special features की तरफ okay special features or implied meaning की तरफ so the poet wishes to convey that one can reach the great height in one's field if one becomes unworldly and devotees the one talents to someone or something okay and higher than the mere human being यहाँ पर जो कोई अपने ही यहाँ पे poet ने का किया है wish किया है मतलब एक तरीके से wish को बताया हुआ है कि कोई कोई भी अपने field में अगर बहुत ज़ादा उपर चलाता है और वो भक्ती के साथ में बतलब बहुत ही शिद्दत के साथ में उसका अपने talent को जो है easily understood और यह आपको poem जो है वो easily इतना simple way में लिखा हुआ है और पढ़ते ही आपको जो है अच्छे समझ में आ जाएगा and the last line is the climax of the poem और जो last line है इस poem का जिसके आपको मेरा देखना पड़ेगा तो इसमें आपको मालना पड़ेगा कि जो story का जो climax है वो क्या दिया हुआ है ठीके and that really makes us think वो आपको सोचने पर मजबूर कर देगा and after that my favorite line is in the climax ठीके जो मेरा favorite line जो है वो क्या है मेरा climax का हिलाए है और आपका क्या है वो आप मुझे comment section में जरूर बताईए अ, no to thee I sing, he sings to God ठीके यह है मेरे उस poem का जो है favorite line है जो मैं आपको बताया अपना ठीके and I like the poem because it is in the format of a story and easy to understand यह poem मुझे क्यों पसंद है त्योंकि यह poem जो है वो एक story के format में दिया हुआ है and it is easy to understand so, यसे के साथ आपका जो है तान से नाइन स्टेंडर का poem of appreciation जो है वो आपका खतम होता है I hope यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा अगर आपको कोई भी doubt है तो आप हमें comment section में बता सकते है उसका reply में आपको तुरंट देंगे अगर यह वीडियो आपका पसंद आया है तो इस वीडियो को like कर दिजिए अपने friends के बीच में share कर दिजिए और अगर अब तक भी आपने हमारा channel subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दे बच्चो और bell icon पे press कर दे ताकि आपको हमारे आने वाले latest English lesson, poem, writing skill, appreciation and grammar videos easily मिलते रहें तनिवाद, thank you for watching